Hello guys, welcome back, आज हम देखेंगे some rules of pronunciation C को स कब कहा जाता है और C को क कब कहा जाता है, यह हम आज देखेंगे Rule number one, अगर C के बाद I, E या Y हो तो उसे स कहा जाता है For example, center, cycle, circle, यह जो शब्द है इन्हों स कहा जाता है आप मुझे comments में बताएं और क्या-क्या example हो सकता है इसके Second rule की तरम जाते हैं, second rule ऐसा है इसे छोड़के जो भी words है उन्हें कहा जाता है For example, cat, car, cricket और बहुत सारे हो सकते हैं जो आप मुझे comments में बताएंगे यह वीडियो उन्हें सभी के साथ share कीजिए जिन्हें इसकी ज़रूरत है See you in the next video